अभी हम यण संधि देख लेते हैं। यण संधि का नियम क्या है? इको यणची। इको यणचे में ही उसका अर्थ जुड़ा है। देखिए, इको यणची, इको मतलब अर्थ क्या है? इक, इक मतलब ई से लेकर क तक। देखिए, ई से लेकर क तक माहेश्वरी में सूत्राणि सूत्र में क्या क्या आते हैं? ई, उ, रु, रू। तो ई, उ, रु, रू में ह्रस्व भी है और दीर्घ भी है। तो ई, उ, रु, रू के सामने वो स्वर छोड़ के भिन्न स्वर आ गए तो मतलब ई के सामने ई छोड़कर कौन सा भी भिन्न स्वर आ गया तो उसका प्रकार जो है यण में बदल जाता है। मतलब यण, यण का अर्थ क्या है? अभी यण का अर्थ देखो, यण, यण मतलब ह य वरट में य, य है तो उधर से देखो ह निकाल दो तो य व र, और ट निकाल दो, ट क्योंकि वो सूत्र का प्रत्याहार का वो लास्ट वाला वर्ड है तो वर्ण है तो वो निकाल दो। लण, लण में से ले लो ल, तो हो गया य व र ल। तो नियम क्या है अच्छी तरह से समझ लेना, मैं एकदम अच्छी तरह से आपको समझा रही हूँ। यदि ई ई के बाद कोई भिन्न स्वर रहे तो, जैसे कि ई ई का क्या हो जाएगा, य हो जाता है और य पूर्ण वर्ण से मिल जाता है। मतलब ई के सामने ई नहीं, ई के सामने ई आ गया तो वो हो जाएगा दीर्घ, सवर्ण दीर्घ संधि। ई ई को छोड़ के कोई स्वर आया।